नमस्कार साथियों, मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप मेरे जो पीछे दृश्य देख रहे हैं वो दृश्य बड़ा खूबसूरत है मेरे भाई, क्योंकि यह दृश्य जो है वो हमारे कैमूर की पहाड़ी का दृश्य है। और इस कैमूर की पहाड़ी का जो दृश्य है, इसी दृश्य को देखते हुए हमारे देश ने अर्थात भारतीय सरकार ने इसको दूसरा बिहार का tiger रिजर्व घोषित किया है। और इस दूसरे tiger रिजर्व को घोषित करने का काम हमारे बिहार सरकार के मुख्यमंत्री भी उनके साथ मिलकर के किए थे। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं इसी पहाड़ी में आ चुका हूँ, ज़रा देखिए। और आप हमें इस चलते हुए इस पहाड़ी को देख रहे हैं आप, जैसा कि आप देखिए पत्थर है, ये पत्थर शिला जो है इसमें देखिए राम लिखा हुआ है। ये सारा कैमूर की पहाड़ी का दृश्य है मेरे साथियों, देखिए ज़रा, ये सारा कैमूर की पहाड़ी का दृश्य है। ये सब के सब दृश्य आपको बड़ा खूबसूरत लगेंगे। यह जो <clears throat> कैमूर है पूरी दुनिया में सबसे हरियाली क्षेत्र घोषित हो चुका है। पूरी दुनिया की अगर बात किया जाए तो यहाँ देखिए सारी दुनिया का, और इसी कैमूर की पहाड़ी में हम लोग का गांव है और इस गांव में हम लोग बसते हैं। देख सकते हैं आप, देखिए यहाँ देखिए ये सारी वादियाँ, हमें कोई आप सोच रहे होंगे कि ये देखिए ये सारी वादियाँ, ये यहाँ नीचे जो देखेंगे, जहाँ तक देखेंगे आप वहाँ तक आपको पेड़ ही पेड़ दिखाई देंगे मेरे प्यारे साथियों। <clears throat> देखिए पहाड़ों में थक थक जा रहा हूँ चढ़ने में, ये थक जा रहा हूँ। आप सभी को मेरे प्यारे बच्चों मैं बता रहा था कि जो दृश्य है इसकी खूबसूरती ही अलग है। देखिए आप भी एक बार पहाड़ चढ़ करके देखो, पता चल जाएगा कि इसमें कितनी थकावट है और कितनी मेहनत है। ये हमारे गांव के ही जो बच्चे हैं, देखिए यहाँ ये सब बैठे हुए हैं, आप देख लीजिए।
हेलो मित्रों।
साथियों, आपको मैं बताना चाहूँगा कि प्रकृति के गोद में ही हम लोग बस चुके हैं, सबसे बड़ी चीज़ है। देख लीजिए आप, सारा देखिए जहाँ तक हमारी नज़र जा रही है और कैमरे की नज़र जा रही है, वो सब दृश्य खूबसूरत है। इसीलिए आप सभी को एक बार मौका मिले तो इस कैमूर की पहाड़ी को देखने के लिए ज़रूर आएँ और इसकी दृश्य को देख करके आप अनुभव करें कि हमारा प्रकृति क्या है। Thank you, धन्यवाद।